गुड मॉर्निंग। आज है 8 मार्च, यानी आज है इंटरनेशनल वीमेंस डे। तो सबसे पहले आपको happy international women's day and yes it is special to be a women. सबसे पहले बताना चाहूँगी थीम इस साल का 2022 का वो है gender equality today for sustainable tomorrow. जी हाँ, जेंडर इक्वालिटी बहुत ज़रूरी है अगर हम टुमारो यानी कि कल सस्टेनेबल लाइफ जीना चाहते हैं, एक बैलेंस लाइफ जीना चाहते हैं। एक और थीम है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि एग्ज़ाम में आपको ये थीम आ जाए या ये थीम आ जाए, तो आपको पता होना चाहिए। Will you help break the bias, will you help break the bias. और थीम कलर इस बार का है purple, white and green. 2022 international women's day आज यानी 8 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। देखिए ये डे स्टार्ट हुआ था 1908 में और काफ़ी रेवोल्यूशन के बाद ये डे विमेन को मिला है, इंटरनेशनल वीमेंस डे। सबसे पहले वीडियो में होता है होमवर्क, तो चलिए होमवर्क देख लेते हैं। Kavach system will be introduce in which mode of transport. तो कवच सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया है रेलवे में, काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और ये सिस्टम एक्चुअली में कोलैप्स ना हो जाए, कोई ट्रेन एक ट्रेन दूसरे ट्रेन से कोलाइड ना हो जाए, मिल ना जाए, इसके लिए एंटी कोलिजन टेस्ट किया जाता है जिसको कवच सिस्टम कहते हैं। सागर परिक्रमा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है गुजरात में, गुजरात के मंडी में स्टार्ट किया गया है सागर परिक्रमा प्रोजेक्ट, जिसके अंतर्गत फिशरमैन कम्युनिटीज़ को सपोर्ट दी जाएगी, हेल्प दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं current affair series question number one, international tribal film festival कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया है? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। Arunachal Pradesh north east India का एक स्टेट है जहाँ पे international tribal film festival organise किया गया है। अरुणाचल प्रदेश जो है वो बॉर्डर शेयर करता है चाइना और म्यांमार के साथ, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। साथ में नागालैंड और आसाम से भी बॉर्डर शेयर करता है। अरुणाचल प्रदेश भूटान के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। तो तीन इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर कर रहा है, काफ़ी important place. Question two, recently exercise held between India and Sri Lanka called. India और श्रीलंका का भी एक्सरसाइज हुआ है और इसका नाम है स्लीनेक्स। ध्यान रखें स्लीनेक्स, श्रीनेक्स नहीं है, क्या है? स्लीनेक्स। देखिए स्लीनेक्स नेवी एक्सरसाइज है और ये इंडिया और श्रीलंका के बीच में कंडक्ट करवाया गया है विशाखापट्टनम में 7 मार्च को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 7 मार्च को विशाखापट्टनम में स्लीनेक्स एक्सरसाइज जो कि इंडिया और श्रीलंका का एक्सरसाइज है। क्वेश्चन नंबर 3, कौन से स्टेट सीएम ने स्टार्ट किया है गुरुजी क्रेडिट कार्ड स्कीम? तो ये स्टार्ट किया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। बजट आ चुकी है और उस बजट में गुरुजी क्रेडिट कार्ड स्कीम लाया गया है ताकि जो भी स्टूडेंट हैं ठीक है, उनको हाई लेवल एजुकेशन मिल पाए, इसके लिए ये प्रयास किया गया है। Question number four, first India global forum, पहला इंडिया का ग्लोबल फोरम कहाँ हो रहा है? तो देखिए, क्योंकि ये पहला है तो इम्पॉर्टेंट है और ये हो रहा है बेंगलुरु में। फर्स्ट इंडिया ग्लोबल फोरम और इनोग्रेट करते हैं minister of state and electronics Rajeev Chandrasekhar. India global forum Bengaluru में सात और आठ मार्च को कंडक्ट करवाया जा रहा है। इसके अंतर्गत तीस यूनिकॉर्न पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ पे यूनिकॉर्न का मतलब है कंपनीज, ठीक है, big companies, blue chip companies जो कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात इसमें बताया गया है, वो है chip designing. Chip design manufacturing यहाँ पे एक इमर्जिंग सेक्टर की तरह आता है। चिप डिज़ाइन किया जा रहा है इंडिया ग्लोबल फोरम में। बताते हैं राजीव चंद्रशेखर कि चिप डिज़ाइन एक न्यू सेक्टर है जिसकी अपॉर्चुनिटी इंडिया में बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और सेमीकंडक्टर कंजप्शन भी इंडिया में बहुत ज़्यादा है क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक एक ऐसा सेक्टर है जो कि इमर्ज हो रहा है इंडिया में और उसके ग्रोथ का काफ़ी चांस है। Question number five, government of India ने स्टार्ट किया एक programme donate a pension scheme. ये प्रोग्राम किस इनिशिएटिव के अंतर्गत है? तो वो इनिशिएटिव है प्रधानमंत्री श्रम श्रम योगी मानधन स्कीम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए लाया गया है, यानी वो वर्कर जो कि किसी बड़े कंपनी में काम नहीं करते, जो डेली वेज अर्न करते हैं, जिनको अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर कहा जाता है। इसका एज ग्रुप है 18 से 40 साल के लोगों को हर महीने छः सौ साठ रुपये से लेकर चौबीस सौ रुपये देने होंगे, ताकि जब वो 60 साल से अधिक हो जाए तो उन्हें हर महीने तीन हज़ार रुपया मिले। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Who among the following has achieved the posthumous Nari Shakti Puraskar 2020? देखिए ये वर्ड आप बार बार सुन रहे होंगे, पोस्टथोमस यानी कि मरण उपरांत, ठीक है। नारी शक्ति पुरस्कार 2020 दिया गया है डॉक्टर ईला लोध को। इनके सोशल वेलफेयर के लिए इनको ये पुरस्कार दिया जाता है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट नारी पुरस्कार हर साल देती है। 2020 का पुरस्कार मिल रहा है क्योंकि हम सभी जानते हैं कोविड के कारण काफ़ी कुछ लेट हो चुका है। तो for social welfare of women she passed in July 2021 and has received Nari Shakti Puraskar in 2022। ठीक है, तो ये रिसीव कर रही हैं क्योंकि मर चुकी हैं, मरने के बाद इनको मिल रहा है तो इनकी फैमिली को मिलेगा ये अवार्ड। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। अगर वीडियो में कहीं डाउट है, आवाज़ में कोई इशू है, किसी भी टॉपिक पे डिटेल वीडियो चाहिए या आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपको एक पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो नहीं मिल रहा है, तो आप बिल्कुल लिख कर बता सकते हैं।
Microsoft plan to make largest data centre at which place? Microsoft plan कर रहा है कि सबसे बड़ा डेटा सेंटर इंडिया के किस प्लेस में बनाने वाला है, तो वो बनाने वाला है हैदराबाद में। हैदराबाद में बनने वाला है largest data centre of Microsoft, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। माइक्रोसॉफ्ट ये बनाने वाला है 2025 तक हैदराबाद में, और क्योंकि ये माइक्रोसॉफ्ट का पोर्टफोलियो हैंडल करेगा जिसमें आता है आपका cloud computing, data solution, AI, productivity, इन सबको वो देखेगा। क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाते हैं। कौन सी एजेंसी ने अभी हाल में सेंड करने वाला है क्लिपर स्पेसक्राफ्ट? देखिए क्लिपर के स्पेसक्राफ्ट काफ़ी न्यूज़ में है, ये क्या है थोड़ा जानते हैं। कौन सी एजेंसी भेजने वाली है, तो वो है नासा। क्लिपर स्पेसक्राफ्ट जो है वो स्टडी करने वाला है जुपिटर के आइसी मून को, जिसका नाम है यूरोपा, और इसीलिए इसे जाना जा रहा है यूरोपा क्लिपर स्पेसक्राफ्ट के नाम से। नासा इसे भेजने वाली है और इस पर काम करने वाली है 2024 तक। ये एक ऐसा स्पेसक्राफ्ट होगा जो स्टडी करेगा यूरोपा के बारे में। यूरोपा क्या है? Icy moon of Jupiter. देखते हैं आज का क्विज यानी आज का होमवर्क, जो कि आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। प्राण वायु देवता पेंशन स्कीम किस स्टेट में स्टार्ट किया गया है और फियरलेस गवर्नेंस बुक किसके द्वारा लिखा गया है? बुक का नाम है फियरलेस गवर्नेंस। दोनों का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि डेली करंट अफेयर आपके पास मिल जाए। Thank you to watch the video till last.